आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Gadget के बारे में। क्या आप लोग Gadget से मोबाइल, लैपटॉप ये सारी चीज़ें समझ रहे हैं? जी नहीं, आज हम Gadget के बारे में कुछ नई बातें सीखेंगे और इस Gadget के बारे में जानने के लिए वीडियो अंत तक देखें। चलिए शुरू करते हैं। Trinity परीक्षण परमाणु हथियार का पहला परीक्षण था। यह 16 जुलाई 1945 को मैनहट्टन परियोजना के दौरान हुआ था। कोड नाम Trinity अमेरिकी भौतिक विज्ञानी J. Robert Oppenheimer द्वारा दिया गया था, जिन्हें परमाणु बम के पिता के रूप में जाना जाता है। परमाणु हथियार के पहले विस्फोट के परमाणु परीक्षण का कोड नेम Trinity था, लेकिन परमाणु उपकरण का नाम The Gadget रखा गया था। Trinity परीक्षण की तिथि को आमतौर पर परमाणु युग की शुरुआत माना जाता है। Gadget एक इम्प्लोजन प्रकार का प्लूटोनियम उपकरण था जो तीन सप्ताह बाद nagashaki, japan के परमाणु बमबारी में इस्तेमाल किए गए फैट मैन बम के डिजाइन के समान था। शब्द Gadget बम के लिए एक प्रयोगशाला व्यंजना थी, जिससे प्रयोगशाला के हथियार भौतिकी विभाग जी डिवीजन ने अगस्त 1944 में अपना नाम लिया। उस समय यह एक विशेष रूप से Trinity Test डिवाइस को संदर्भित नहीं करता था, क्योंकि यह अभी तक विकसित किया जाना था, लेकिन एक बार यह प्रयोगशाला कोड नाम बन गया। Trinity Gadget आधिकारिक तौर पर एक Y1561 डिवाइस था, जैसा कि फैटमैन ने कुछ हफ्ते बाद nagashaki की बमबारी में इस्तेमाल किया था। दोनों बहुत समान थे, केवल मामूली अंतर के साथ सबसे स्पष्ट फ्यूजिंग और बाहरी आवरण की अनुपस्थिति थी। बम अभी भी विकास के अधीन थे और फैटमैन डिजाइन में छोटे बदलाव किए जाते रहे। Oppenheimer उन लोगों में से थे जिन्होंने न्यू मैक्सिको में Trinity परीक्षण देखा, जहां पहला परमाणु बम 16 जुलाई 1945 को सफलतापूर्वक विस्फोट किया गया था। बाद में उन्होंने टिप्पणी की कि यह भगवद गीता के शब्दों को ध्यान में लाया जाए। अब मैं मृत्यु बन गया, विध्वंसक संसारों का। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।